नमस्कार दस्ताव का बहुत वास्त होगेते गैजिटोर के करने पिसोर में हर दिन की तरह में आज भी आपके लेकिए बहुत इंटेसिंग टेक न्यूस तो चलिए शुरू किया जाइसका टेक डूस अगला नियूस यह वान प्लस की तरह से तो वान प्लस टीवी जैसे के आपको पता है बहुत ही जल लॉंच होने बाला है और एक ऐसा नियूस आ है कि इस टीवी में होगा एइट स्पीकर जिसका टोटल आउटपूद है 50 वाट मुझे तो यह बहुत ही बढ़िया फीचर अब से तो पब जी के तब से फिर से एक एक्सिडेंट नियूस आया है एक 19 या लरका था जो एक साथ बहुत देट तक पब जी खेल रहा था और जब वो पब जी खेलते के उठा तो ताब उसे ब्रेंस्ट्रोक हो गया मैं तो हमेशा सही कहता हूँ पब जी को खेलिए गेम मने को हमें आपड़ेट बिल्कुल भी नहीं कियाए अगला निए ये मैं एक्सिप्रो की तरफ कि आपको पता है कि राखास मैं प्रों नमकर 730 अब इस cp tra virtue market में लाउंच होता है च कल इंडिया में रेडमी Fr पर रचार स्मार्टमों लाउ сигнал बाला है स्मार्टम लाउन से विस में लॉह भी मतलब में कैमेरा सेंसर वो होगा 108 मेगापिक्सल का मतलब 108 मेगापिक्सल बाद चार स्मार्पोन बहुत ही ज़र शाओमी लॉंच करेगा अगला नीज़ आइफोन 11 की तरफ तो आइफोन 11 में कौन-कौन से इसका थोड़ा सा लिक मिला है जैसे कि पता चल रहा है कि इसमें इस बार ए 13 चीप होगा इसमें होगा 4gb और व्यापतार इस बार कैमेरा से टब्ली होगा तो अब देखते हैं कि आपिए फोन 11 इस बार किश प्रीश छेंज में लॉंच होता है और किया जो स्पेसिफिटीशन में पता ही नहीं चलता है तो एंड्रेट 10 तो बहुत ही जल लॉंच होने वाल है और उसके साथ गूगल पिक्सल 4 और पिक्सल 4 एक्सल भी लॉंच होगा अब इसका FCC certification side में leak भी हो चुका है, जैसे कभी इसमें देख सकते हैं तो आजकर के जो smartphone और gadget से, उनमें तो Wi-Fi 5 ठीक से अभी तक नहीं आया है Wi-Fi 6 के उपर काम चल रहा है, और एक ऐसा news आदा है कि Qualcomm already Wi-Fi 7 के उपर काम शुरू भी कर दिया है और ऐसा का जारे कि आज के मुकाबले, जो Wi-Fi 7 होगा, वो कई गुना ज्यादा speed होगा और कई गुना ज्यादा range भी होगा अगला news देख ZT की ताश, ZT Red Magic 3S नम का एक smartphone बहुत ही चल लांच होगा वो ए जो S बाला भार्चन है, वो Red Magic 3 का successor होगा रहा है इसमें होगा Snapdragon 855 Plus और एक ऐसा news आ रहा है कि इसमें होगा 4D haptic feedback मतलब जब आप game खेलेंगे तो उसके अंदर से जो feedback आएगा वो 4D quality में होगा और इसमें होगा 90Hz का display rate मतलब कह सकता कि फिर से जो Nubia Red Magic 3A से वो market का सबसे बढ़िया gaming smartphone बनने बाला है तो Samsung Galaxy Fold अब इसका official launch date पाते चल चुका है इसका launch date है September 27 मतलब इसी महिने में launch होगा तो देखते हैं कि इस बाले smartphone का price कितना होगा बैसे ऐसा पाते चल रहा है कि 2000 डॉलर के आसपास Samsung Galaxy Fold होगा मतलब लगभग 1500 रुपई के आसपास और इसका जो lower variant होगा वह होगा 37,000 के आसप अग्रा नियूज है Facebook की तर से Facebook एक नया feature बहुत जल्द Facebook में update में देगा वह कोई picture या फिर वीडियो है उसमें कितने ज्यादा like हमें मिल रहा है वह हम उसे छुपा भी सकते यसे YouTube में feature है like और dislike को छुपा सकते पिल्कुल वैसा Facebook में भी हम अपने like रेशियो को छुपा सकते तो आज के टेक नूस एही तक उमीद आज के नियूज को पसंद दे होगा अगर ये वीडियो आपको पसंद दे है तो इसे like और share करना मत बुलिएगा अगर आप इस channel पर नहीं है तो इस subscribe भी कर दिजेगा और आपके जो भी बीचारी इस वीडियो के बार में वो नीचे comment section में ज़र लिखेगा तो मीलते आगले वीडियो पे तो तब तक stay tuned and always remember think positive be positive thank you